A very good evening to all of you दोस्तों, स्वागत करते हैं एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel education key eight six में और रुख करते हैं बिहार की तरफ। और आज हम चर्चा करेंगे एक ऐसी परीक्षा की जो कि लगातार छः वर्षों से कभी पटना हाई कोर्ट का तो कभी bihar ssc का हाथ का कठपुतली बना हुआ है ये परीक्षा। जी हाँ दोस्तों, हम चर्चा कर रहे हैं Bihar S S C inter level mains exam को लेकर। क्योंकि देखिए ये परीक्षा पीटी में अगर हम देखें तो दो से तीन बार ये रद्द हो चुकी है, दोबारा परीक्षा हुई, तिबारा परीक्षा हुई और फाइनली जाके इसका परीक्षा का रिजल्ट दिया गया। और इस रिजल्ट में करीब पचास हज़ार से भी ज़्यादा छात्रों को मौका मिला है कि वो मेंस का एग्ज़ाम दे सके। लेकिन एक बार फिर से इसके मेंस के एग्ज़ाम को लेकर भी बहुत सारी अड़चनें सामने आ रही हैं। लेकिन एक बार ये मामला फिर से जा पहुंचा है पटना हाईकोर्ट की गोद में। जी हाँ, और पटना हाईकोर्ट ने क्या आदेश दिया है इस पर हम चर्चा करेंगे। एक ऑफिशियल अपडेट जो कि पटना हाईकोर्ट के ऑफिशियल वेबसाइट से दिया गया है। दोस्तों, bihar ssc अब क्या चाहेगी कि ये परीक्षा तेरह दिसंबर को हो या फिर स्थगित की जाए, नया डेट दिया जाए, इसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। वीडियो को अंत तक जरूर देखेंगे। और हाँ, जो भी मेरे भाई बंधु चैनल पे नए हैं उनसे छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। ऐसे ही पल पल की अपडेट के लिए बेल आइकन दबा लेंगे ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से जा सके। दोस्तों, लगातार ऐसे पल पल की अपडेट के लिए हम आपके साथ जुड़े हुए हैं और जुड़े रहेंगे। क्योंकि कुछ कारणों से अभी कुछ दिन से अपडेट नहीं आ पा रहे थे, लेकिन अब रेगुलरली ये अपडेट सारे आप तक पहुंचाते रहेंगे। दोस्तों, लेकर चलते हैं आपको इन सब के अपडेट पे। तो सबसे पहले पटना हाईकोर्ट की तरफ से जो एक लेटर जारी किया गया है, जी हाँ दोस्तों, आप देख सकते हैं अपील नंबर किया गया था दो सौ छिहत्तर ऑफ ट्वेंटी ट्वेंटी, यानी कि अपील नंबर दो सौ छिहत्तर था बिहार स्टाफ सिलेक्शन कमीशन को लेकर वर्सेस अनिल कुमार और अदर्स। यहाँ पे जो रिस्पॉन्ड कर रहे हैं उनमें आप देख सकते हैं किन किन के नाम है। अप्लीकेंट में है नाम दोस्तों ललित किशोर और मिस्टर सत्यवीर भारती के, जो कि एडवोकेट हैं, और रिस्पॉन्ड कर रहे थे दोस्तों इनको कौशिक, मिस्टर कौशिक जो है, कुमार कौशिक जो है वो भी एक एडवोकेट हैं। खैर, यहाँ पे bihar ssc जो अपील किया गया था bihar ssc के विरुद्ध में, bihar ssc अपना ये पक्ष रखा कि ये परीक्षा ली जाए तेरह दिसंबर को, ठीक है, तो उसको लेकर भी यहाँ पे ये केस जीत चुकी है। क्योंकि bihar ssc ने अपना पक्ष जब रखा तो यहाँ पे जो भी वकालतनामा दिया गया, यहाँ पे bihar ssc या फिर आप कह सकते हैं कि पटना हाई कोर्ट के बीच में जो भी चर्चा हुई है उसको लेकर, तो यहाँ पे bihar ssc अपना ये केस जीत चुकी है। अब नौ दो हज़ार बीस नौ दिसंबर दो हज़ार बीस को एक हेडिंग दिया जाएगा इसके ऑर्डर को लेकर, वो कल आपको मिल पाएगा। दोस्तों खैर, यहाँ पे जो मेन चर्चा हुई है उसके ऊपर क्या कहना है इनका, जी हाँ, पटना हाई कोर्ट का, तो इनका कहना है कि देखिए, it shall be open for the applicant for the proceed to the examination to be held on thirteenth of December which is just five day from today.
आज के आदेश के बाद अगर देखा जाए तो मात्र पाँच दिन बचे हुए हैं कि इसकी परीक्षा ली जा सके। अभी तक एडमिट कार्ड जारी नहीं किया गया है कि कौन से छात्र का एग्जामिनेशन सेंटर कहाँ पड़ेगा और वो एग्ज़ाम दे पाएंगे या नहीं दे पाएंगे, क्योंकि बहुत सारे छात्र ऐसे हैं क्योंकि इसका एग्ज़ाम देने के लिए उनको अदर स्टेट से भी आना पड़ सकता है। बहुत सारे छात्रों ने एग्ज़ाम दिया था जो कि मेंस का एग्जामिनेशन डेट को लेकर आ चुके थे घर, लेकिन जो बाद में बातें हुई ऑफिशियल वेबसाइट पे पब्लिश किया गया कि इसको स्थगित किया जाएगा। मैं आपको वो भी दिखला देता हूँ पहले तो, ठीक है। bihar ssc का जब भी आप ऑफिशियल वेबसाइट ओपन करेंगे तो ये मैं आपको दिखला देता दे, देना चाहता हूँ यहाँ पे दोस्तों। ये देखिए, ये बिहार ssc का ऑफिशियल वेबसाइट है और सात बारह को ही एक अपडेट दिया गया है इसका रिगार्डिंग, एक मेंस के रिगार्डिंग जो एग्जामिनेशन है उसके रिगार्डिंग एक नोटिस दिया गया था। इस नोटिस में क्या कहा गया था, क्योंकि ये नोटिस मैं आपको नहीं दिखला पाया था, लेकिन फिर भी मैंने आपको बताया था कि आयोग के आवश्यक सूचना के अनुसार यहाँ पे सात दिसंबर द्वारा विज्ञापन संख्या zero six zero six zero one one four पर प्रथम इंटर स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा दो हज़ार चौदह की दिनांक तेरह दिसंबर को निर्धारित मुख्य परीक्षा का स्थगन के संबंध में सूचना आयोग के वेबसाइट पर प्रदर्शित की गई थी। उक्त परीक्षा में संबंधित मामला माननीय उच्च न्यायालय पटना हाईकोर्ट के विचाराधीन है, जो कि आज, जी हाँ, आज ये अब क्लियर कर दिया गया है। और पटना हाईकोर्ट ने ये जो सारी चर्चाएं हैं वो अब bihar ssc के ऊपर मढ़ दिया है, यानी कि अब जो bihar ssc चाहेगा कि ये परीक्षा हो या ना हो, ये इसके ऊपर डिपेंड करता है। जी हाँ, अतएव तेरह बारह को आयोजित परीक्षा होने वाली परीक्षा जो है स्थगन संबंधित सूचना रद्द किया जाता है। तो ये bihar ssc का कहना है कि इसको स्थगित किया जाए, ठीक है। अब यहाँ पे bihar ssc अपना केस जो इसके ऊपर ऑब्जेक्शन लगाया गया था वो तो जीत चुकी है। ये देखिए, जब आप पटना हाई कोर्ट के ऑफिशियल वेबसाइट पे जाएंगे तो ये आठ नंबर पैरा देखिएगा, यहाँ से आप इसको पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं, जो कि मैंने अभी आपको दिखलाया है जस्ट, ठीक है। अब आपको इसको पूरा थ्रू आउट पढ़ लेना होगा, ज़्यादा बड़ा भी नहीं है, यही सारी चीज़ें मैं बता रहा था। और यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे बोला जा रहा है कि पाँच दिन बचे हैं। अब इस ये डिपेंड करता है bihar ssc के ऊपर कि क्या ये इतनी जल्दी सारे एडमिट कार्ड जारी कर सकती है और ये क्या इतने सारे स्टूडेंट की जो व्यवस्थाएं हैं वो तैयार हैं, और तैयार हैं तो क्या वो सारे एग्ज़ाम देने के लिए छात्र बाहर से आ सकते हैं या नहीं आ सकते हैं, या एग्ज़ाम दे सकते हैं या नहीं दे सकते हैं, ठीक है। जिनका छूटता है या फिर इसके कारण वो भी फिर से केस कर सकते हैं कि ऐसे स्थिति में मात्र पाँच दिन के अंदर ही इसका एडमिट कार्ड दिया गया, लोग अपने सेंटर्स पे नहीं पहुंच पाए, तो इसकी जिम्मेवारी भी बनती है। तो यही सारी बातें को रखते हुए ये सारा जो है बात bihar ssc के ऊपर अब पटना हाईकोर्ट ने भी अपना रखा है कि वो जो चाहेगी bihar ssc तो वो कर सकती है, और नहीं तो इसको स्थगित भी यानी कि डेट एक्सटेंड कर सकती है, ठीक है। बस ये बातें कही गई हैं यहाँ पर। तो दोस्तों ये जो छोटा सा अपडेट था मैंने आप तक साझा किया है। अब बहुत सारे छात्रों का यहाँ पे सवाल होगा कि क्या ये जो परीक्षाएं हैं वो हो पाएंगी? तो देखिए, मेरा मानना है कि नहीं हो पाएगा तेरह दिसंबर को। ठीक है, तेरह दिसंबर को नहीं हो पाएगा और ये एक नया डेट मेंशन किया जाएगा, नया डेट शेड्यूल किया जाएगा। जी हाँ, चूँकि bihar ssc पहले ही यहाँ पर अपना एक नोटिफिकेशन देकर ये बता चुकी है कि डेट एक्सटेंड किया जाएगा और फाइनली इसके लिए एक विरोध में आ, आ, याचिका दायर की गई थी, रिट याचिका दायर की गई थी, जिसके रिगार्डिंग यहाँ पर पटना हाई कोर्ट ने अपना एक फैसला सुना भी दिया। और ये इस फैसले में यही बोला गया है, ये आठ बारह का एक कॉपी है, ये आप इसको पढ़ सकते हैं। जी हाँ, यही सुनाया गया है कि पाँच दिन बचे हुए हैं और पाँच दिन में सारी चीज़ें नहीं हो पाएंगी क्लियर। तो ये अब डिपेंड करता है bihar ssc के ऊपर कि वो कब एग्ज़ाम लेंगे और कब तक इसका एग्ज़ाम ले सकते हैं जल्द से जल्द। ठीक है, तो अब यहाँ पे bihar ssc ने अपना एक नोटिस जारी कर ही दिया था कि हम एग्ज़ाम को स्थगित कर रहे हैं, इसका नया डेट दिया जाएगा, वेबसाइट पे विजिट करते रहेंगे आप लोग। ओके, ये दो चीज़ें हो गई यहाँ पर और दोनों चीज़ें यही बता रही है कि डेट एक्सटेंड अब होना संभव है। ठीक है, तो अब देखिए नया डेट कब आता है और क्या है bihar ssc का नया फैसला, वो आपको कल पता चलेगा। और अगर आज के डेट में यहाँ पे एडमिट कार्ड जारी कर दिया जाता है, कर भी दिया जाता है, तो पाँच दिन के अंदर आप लोग जितने भी छात्र हैं अपने सेंटर्स की तैयारी करें कि जाना है, किस तरह से जाना है, क्योंकि ट्रेन्स वगैरह सब कुछ अभी क्लोज्ड है, उस तरह से पूरी तरह से चालू नहीं है कि आप सब हर एक डिस्ट्रिक्ट में जाके एग्ज़ाम दे सकते हैं। हर एक डिस्ट्रिक्ट के लिए बसेस भी नहीं चल रही हैं उतनी। तो ये सारी चीज़ें हैं, बाधा डाल सकती हैं इस परीक्षा में ज़्यादा कम से कम छात्रों को बैठने के, ज़्यादा से ज़्यादा छात्रों को बैठने के लिए। तो एक छोटा सा अपडेट था यहाँ से, जो कि मैंने आपको ऑफिशियली सारे अपडेट दिए हैं, कहाँ से क्या नोटिस दिया गया है। लेकिन एक छोटी सी अपडेट और है। जी हाँ, bihar ssc को लेकर एक न्यूज़ है। जी हाँ, कर्मचारी चयन आयोग के पूर्व अध्यक्ष रह चुके हैं, उनको निलंबन मुक्त किया गया है। अठारह सौ उन्नीस सौ सतासी बैच के अधीर सॉरी सुधीर कुमार जो हैं वो निलंबन मुक्त कर दिए गए हैं। चूँकि आपको पता होगा कि दो हज़ार चौदह में जो पेपर लीक का मामला सामने आया था उसको लेकर इनको हिरासत में लिया गया। दो हज़ार चौदह के प्रश्न पत्र लीक को लेकर होने के बाद चौबीस फरवरी दो हज़ार सत्रह को उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया था। गिरफ्तार के होने के बाद उन्हें निलंबित कर दिया गया था और निलंबन यहाँ मुक्त हुए हैं। बिहार कर्मचारी चयन आयोग के अध्यक्ष रह चुके थे। इंटर स्तरीय प्रतियोगिता परीक्षा का प्रश्न पत्र जब भी लीक हुआ था उस वक्त सुधीर कुमार बिहार कर्मचारी चयन आयोग के अध्यक्ष थे। प्रश्न पत्र लीक होकर पटना के अगमकुआं थाने में प्राथमिकी दर्ज की गई। जांच के दौरान प्रश्न पत्र लीक मामले में उनकी संलिप्तता के साक्ष्य मिले थे। इसके बाद चौबीस फरवरी दो हज़ार सत्रह को उनको गिरफ्तार किया गया, न्यायिक हिरासत में जेल भेज दिया गया था। सरकार ने गिरफ्तार के मद्देनज़र उन्हें निलंबित भर कर दिया था। इसी साल सात अक्टूबर को वो जेल से बाहर आए हैं। उन्होंने अगले दिन ही सामान्य प्रशासन विभाग में योगदान भी दिया है और निलंबन से मुक्त होने का अनुरोध किया था, जो कि तेईस नवंबर को राज्य निलंबन समीक्षा की समिति की बैठक हुई, जिसमें कि उन्हें निलंबन से मुक्त कर दिया गया है, अनुशंसा की गई थी। इसके बाद राज्य सरकार ने उन्हें निलंबन से मुक्त करने के निर्णय लिए और वह बाबत सामान्य प्रशासन विभाग द्वारा सोमवार को संकल्प जारी कर दिया गया है। तो ये सारी चीज़ें हैं, ये एक न्यूज़ अपडेट है जो कि यहाँ पे इनको जेल भी भेजा गया, भाई गिरफ्तार किए गए हैं ये, और फिर भी इनको छोड़ा गया यहाँ पे। खैर इनका जब सारा चीज़ चेक किया गया, ये यहाँ पे कह सकते हैं कि ये उस चीज़ के लिए साक्ष्य नहीं मिल पाया हो जिस चीज़ के लिए इनको गिरफ्तार किया गया हो, लेकिन इनको यहाँ पे निलंबन मुक्त किया गया है, तो इनके लिए एक अच्छी खबर है। लेकिन आप छात्रों के लिए खबर कैसी होगी ये bihar ssc अब बताएगी बहुत ही जल्द कि कब इसके एग्ज़ाम होंगे। तेरह दिसंबर को संभवतः एग्ज़ाम होने की संभावनाएं कम लग रही है। धन्यवाद, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखेंगे अपना और अपने परिवार का। वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं और जो भी डाउट है आप लोग पूछ सकते हैं। धन्यवाद।